Hello everyone, welcome to the Kapil classes for English. Let's start the class. और आज की हमारी क्लास इन वर्ड्स को लेकर के है, that is this, that, these and those. सबसे पहले अगर मैं इनके नाम की बात करूं तो ये होते हैं demonstrative adjective या demonstrative pronoun. अगर ये सिंगल यूज होते हैं एज ए सब्जेक्ट की तरह तो ये कहलाए जाते हैं demonstrative pronoun, और अगर ये नाउन से पहले यूज होते हैं तो ये कहलाए जाते हैं demonstrative adjective. अगर मैं इनके यूजेस की बात करूं, देखिए दिस यह की सेंस जनरेट करता है और जो चीज़ आपके नज़दीक है उसको शो करता है, और ये सिंगुलर के लिए यूज़ होता है, ठीक है। और अगर मैं दैट की बात करूं तो ये वो की सेंस करता है, वो या वह की सेंस से जनरेट करता है और डिस्टेंस को ये शो करता है, और ये भी सिंगुलर के लिए ही यूज़ होता है। और इसी तरह अगर दीज की बात करूं तो दीज दिस का प्लूरल होता है, ये या बहुत सारे हों, और दोज ये इन पास्ट और या डिस्टेंस को शो करता है। और सेम दैट भी वही है, डिस्टेंस हो या कोई पास्ट के बारे में बात कर रहे हो तो उसको भी ये शो करता है। अब इनके यूसेस देख लेते हैं। जैसे दिस इज माय बाइक, यह मेरी बाइक है, तो दिस सिंगुलर यूज हो रहा है एज ए सब्जेक्ट की तरह, तो यहाँ पर ही कहलाया जाएगा demonstrative pronoun. और अगर इस सेंटेंस को मैं ऐसे लिखूं, मीनिंग तो लगभग सेम ही होगा, दिस बाइक इज माइन, यहाँ पर बाइक क्या है, बाइक ये नाउन है और दिस इसका एडजेक्टिव कहलाया जाएगा। तो दोनों इस तरीके से यूज होते हैं। अब कहीं पर भी आप इनका यूज कर सकते हैं, जैसे दैट वाज माय आइडिया, वो मेरा आइडिया था, that was my idea. That was my plan, that was my plan, वो मेरा प्लान था जो मैंने आपको बताया था, that was my plan which I told you, जो मैंने आपको बताया था मेरा प्लान था। जैसे दीज बुक्स आर माइन, ये मेरी बुक्स है, बहुत सारी बुक्स है तो प्लूरल है, तो इसके लिए बोल सकते हैं दीज बुक्स आर माइन. और अगर ये प्रोनाउन की तरह यूज करना है तो आप ऐसे बोल सकते हैं दीज आर माय बुक्स, आप ऐसा भी यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इस तरह से दोज के लिए, दोज भी इसी तरह से यूज हो जाएगा। आप बोल सकते हैं दोज वर माय फ्रेंड, ये वो मेरे दोस्त थे, दोज वर माय फ्रेंड्स। तो ये लिविंग नॉन लिविंग दोनों के लिए यूज हो सकता है। दैट वाज माय मिस्टेक, वो मेरी गलती थी, इस तरह आप बोल सकते हैं दैट वाज माय मिस्टेक, वो मेरी गलती थी। तो इस तरह आप इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखना है, जो चीज़ नज़दीक है और सिंगुलर है तो उसके लिए दिस का यूज़ करते हैं, जो चीज़ दूर है पास्ट की बात है तो उसके लिए दैट का यूज़ करते हैं, लेकिन दोनों सिंगुलर होने चाहिए। अगर इन्हीं का ही मुझे प्लूरल यूज़ करना है तो दीज यूज़ करेंगे, दिस का दीज हो जाता है और दैट का दोज हो जाता है।